नमस्कार दोस्तो बैट अन बॉल बड़ी चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे गौतम गंबीर बन सकते हैं इंडिया के अगले हेड कोच बीसी सी आई ने किया संपर्क आईपिल दो हजार चौबिस अपडेट और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ हैं गाईस कोच के रूप में देखने की संभावना परबल हो गई है बीसी सी आई ने गंबीर से इस बात पर संपर्क भी किया है जबकि आईपिल दो हजार चौबिस में वह है कुलकता नाइट रैडर्स के मेंडर के भूमी का निभार रहे हैं ड्रैविट का कारेकाल समाप्त की ओर टी ट्वेंटी वल्लकप दो हजार चौबिस के बाद राहूल ड्रैविट का कॉंट्रेक्ट खतम हो रहा है और उन्हें इससे आगे बढ़ने का फैसला कर लिया है बीसी सी आई ने नए कोच के लिए आवेदन मांगे हैं जिसमें गौतम गंबीर का नाम सबसे उपर है ड्र इवन फ्लेमिंग और रिकी पॉंटिंग जैसे विदेशी कोज भी इस दोड में शामिल है विरेंदर सेवाग और वीवी एक्स लक्षमन भी संभाविक्त उमिद्वारों में से एक हैं बीसी सी आई ने 27 माई को अवेदन की आखरी तारिक का टै की है गौतम गंबीर का केके के मेंटर हैं उनके लिडर्शिप में केके आर ने 2014 और 2016 में IPL ट्रॉफी जीती थी अब मेंटर के रूप में गंबीर का लक्षे एक बार फिर केके आर को चैंपियन बनाना है क्या गंबीर बन पाएंगे अगले हेड कोच यह देखना होगा दिल्चस्प गाइज वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना एं थैंक्स फर वाचिंग मैं वीडियो